हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सभी? आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे। एंड आजकल हिमाचल में बहुत ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट चले हुए हैं, जिसके चलते हुए हिमाचल के जो लोग हैं वो बहुत ज़्यादा परेशान हैं, स्पेशली युवा जो कि तैयारी कर रहा है सरकारी नौकरी की और बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड हैं। जो हम वीडियोस डालते हैं उनके कमेंट सेक्शन में भी बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, सर हम बहुत ज़्यादा परेशान हो गए हैं, कब वैकेंसीज आएगी, तीन चार चार साल हो चुके हैं तैयारी करते हुए, हमने दो दो तीन तीन बार एग्ज़ाम निकाल दिए, कभी टेस्ट क्लियर हो जाता है तो कभी स्क्रीनिंग में जो है वो जो स्क्रीनिंग टेस्ट है वो क्लियर हो रहे हैं, लेकिन हम हमारा नंबर नहीं आ रहा, एग्ज़ाम कैंसिल कर दिए जाते हैं, अगली बार नहीं हुआ, अगली बार हो गया तो फिर से पेपर लीक हो रहा है, परेशान हो गए हैं, वैकेंसीज नहीं आ रही, पाँच पाँच छः छः साल हो गए हैं तैयारी करते हुए, वैकेंसीज आती है तो बहुत कम वैकेंसीज आ रही है, पता नहीं है कब एग्ज़ाम होगा, सडनली एग्ज़ाम के पैटर्न चेंज कर दिए जाते हैं। बहुत से ऐसे कॉन्फ्लिक्ट जो हैं वो स्टूडेंट्स के माइंड के अंदर जो है वो देखने को मिल रहे हैं, जिसके चलते हुए करंटली जो हिमाचल हो गया या पूरा का पूरा जो इंडिया है उसका जितना भी यूथ है उसके अंदर बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन जो वो हो चुकी है, क्योंकि एज निकलती जा रही है, बेसिक नीड्स पूरी नहीं हो रही हैं। क्या करें? क्या सरकारी नौकरी की तैयारी को छोड़ दें? हमें कब लगेगी सरकारी नौकरी? या हम कुछ और करें या इस तैयारी को कॉन्टिन्यूसली रखें, यानी हम सरकारी नौकरी की तैयारी करें या तैयारी को छोड़ दें। ये बहुत बड़ा एक इशू, एक बहुत बड़ा कॉन्फ्लिक्ट जो है, एक बहुत बड़ी परेशानी युवा के मन के अंदर जो है वो निकल के आ रही है। समझ नहीं पा रहे करना क्या चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। पहले लगता है कि ये चीज़ें होगी, बाद में पता लगता है कि ये नहीं हो रहा है। जैसे एक एग्जांपल लेके चलते हैं, बहुत टाइम हो गया आपके पास टीचिंग की वैकेंसीज रिलीज़ नहीं हुई, जो रिलीज़ हुई थी उनको भी अपॉइंटमेंट नहीं लगी, यानी तीन तीन चार चार साल एक बहुत लंबा टाइम पीरियड होता है। आप मान के चलिए, एग्जाम्पल के साथ समझते हैं, एक बच्चा है, ठीक है, अठारह साल की उम्र में वो अपनी क्लास प्लस टू कंप्लीट करता है, इक्कीस साल की उम्र में वो अब ग्रेजुएट हो जाता है, बाईस तेईस साल की उम्र में मान लो वो अपनी मास्टर डिग्री कंप्लीट कर लेता है, पच्चीस साल तक पहुंचते पहुंचते अगर उसने कोई स्पेसिफिक डिग्री जैसे मान लो बी एड उसने कंप्लीट कर ली, वो अपनी कंप्लीट कर लेता है, तो पच्चीस साल तक तो चलो पढ़ाई हो गई, अगर मिनिमम भी लेके चलें तो इक्कीस से तेईस साल तक पढ़ाई हो गई, ठीक है, इसके बाद तेईस से लेकर दो तीन साल तैयारी मान लो, तो यही टाइम पीरियड है। अगर इसमें उसको जॉब नहीं लगी तो उसके बाद आपको पता है उसकी फैमिली का issue, social issue, financial crisis, बहुत सी चीज़ें हैं जो कि एक पर्सन को फेस करनी पड़ती है और ये चीज़ें बहुत ज़्यादा इफेक्ट डालती हैं उनके माइंड के ऊपर।
थोड़ा सा इसको समझते हैं। हमारे पास एक थ्योरी आई थी, क्योंकि देखो हर चीज़ चलती है नीड के ऊपर, ज़रूरत, ज़रूरत कहते हैं ना, आवश्यकता ही आविष्कार की जननी है। तो नीड सबसे ज़्यादा ज़रूरी होती है। सबसे पहले नीड होती है बेसिक नीड्स, जो कि safety needs plus psychological needs के साथ साथ जो फिजियोलॉजिकल नीड्स हैं वो भी कंप्लीट करनी होती हैं, जैसे रोटी कपड़ा मकान। और जो रोटी कपड़ा मकान मिल रहा है, रोटी फिक्स हो, यानी आपको डेली मिले, ऐसा ना हो कि सुबह खाना खा रहे हैं शाम के खाने का पता नहीं है कि वो मिलेगा कि नहीं मिलेगा, इस तरह से नहीं होना चाहिए। यानी आपको फिजियोलॉजिकल प्लस सेफ्टी नीड की ज़रूरत पड़ती है, जो बेसिक नीड है, मूलभूत चीज़ें हैं, है ना, वो आपको जॉब से मिल जाती है। आप कोई भी जॉब करेंगे लेकिन सिक्योरिटी नहीं मिलती है। फिर उसके बाद मान लीजिए आपको ये चीज़ें नहीं मिली, तो जैसे बिलोंगिंगनेस, अकेलापन, आपको ताने सुनने पड़ेंगे लोगों के कि आपसे नहीं हो रहा है। आपके पास एस्टीम नीड है ना, आप खुद को क्या समझते हो, आप, आप खुद की नज़रों में ही खुद को कम समझने की कोशिश करते हो। सेल्फ फुलफिलमेंट नीड्स की तो बात ही नहीं आएगी फिर बाद में। बहुत कम लोग होते हैं जो यहाँ तक पहुँच पाते हैं। लेकिन आज का सबसे बड़ा इशू है कि आपको क्या नौकरी की तैयारी करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए, अगर करनी चाहिए तो कौन सी एज तक हम प्रिपरेशंस करें। देखिए, अगर मैं अपने पॉइंट ऑफ व्यू से देखूँ तो सबसे बड़ी बात क्या है, नीड, ज़रूरत है। जब आप अपनी एजुकेशन कंप्लीट कर लेते हो तो वहाँ तक जो है आपकी फैमिली आपका खर्च उठा रही थी, उसके बाद आपको खुद अपना खर्च उठाना पड़ता है, यानी आपको सबसे पहले ज़रूरत होती है मनी की, है ना, वो आपको जॉब से मिल जाती है। दो टाइप की जॉब आप कर सकते हो, एक आप प्राइवेट सेक्टर में जा सकते हो, एक आप गवर्नमेंट सेक्टर में जा सकते हो। प्राइवेट सेक्टर में सेफ्टी नहीं मिलती है, गवर्नमेंट में आपको सेफ्टी मिल जाती है, क्योंकि एक बार जॉब ले लो वो फिक्स है, है ना, अच्छे से करो, फिक्स जॉब है। गवर्नमेंट जॉब की रिस्पेक्ट बहुत ज़्यादा है क्योंकि उसमें सेफ्टी आ रही है, यानी आपकी फैमिली की सिक्योरिटी आ रही है, यानी आपकी जो शादी वगैरह हो गई तो वो ज़्यादा चांसेस हैं वो हो जाएगी। प्राइवेट में सेफ्टी नहीं आती है, इसीलिए मोस्टली प्रोबेबिलिटी है कि आपका जो आगे वाला स्टेप है वो प्रोसीड आसानी से नहीं हो पाएगा, उसमें टाइम लगेगा आपके पास। प्राइवेट जॉब्स अच्छी हैं ऐसा मैं नहीं कह रहा, मैं थोड़ा सा सोशल व्यू के ऊपर बता रहा हूँ, लोगों की मेंटेलिटी के ऊपर बता रहा हूँ, किस तरह से लोग सोचते हैं। तो आपके पास गवर्नमेंट जॉब है तो ठीक है, आपको सिक्योरिटी मिल रही है, आपको अच्छा लग रहा है, लेकिन नहीं तो नहीं। तो इसमें यही सबसे बड़ा कॉन्फ्लिक्ट आता है, है ना, और यहीं पे पर्सन जो है वो थोड़ा सा क्या हो जाते हैं, दुखी हो जाते हैं, क्योंकि वो तैयारी कर रहे होते हैं जॉब की। गवर्नमेंट जॉब्स निकलती नहीं है बहुत लंबे लंबे टाइम तक, तो फाइनेंशियली वो स्टेबल नहीं हो पाते। बेस्ट ओपिनियन, जब आप तैयारी कर रहे हो किसी जॉब की, ठीक है, एक दो साल आप पूरा दो ईमानदारी से, अगर जॉब्स नहीं आती हैं, ठीक है, आपने तैयारी तो कर ली है, आप साथ में अपनी फाइनेंशियल स्टेबिलिटी भी देखो, क्योंकि मनी एक बेसिक नीड है और वो चाहिए ही चाहिए। विदाउट मनी आप में डिप्रेशन आएगा ही आएगा, कॉन्फ्लिक्ट्स आएंगे ही आएंगे अगर आपके पास पैसे नहीं हैं तो। अगर फैमिली वेल स्टेबल है, वेल स्ट्रांग है तो कोई इशू नहीं होता, अदरवाइज फिर भी इशू देखने को मिलते हैं क्योंकि आपकी खुद के कमाए हुए पैसे आपके खुद के हैं। तो आप खुद भी एक साथ साथ में क्या कर सकते हो, अपनी तैयारी शुरू कर सकते हो। देखो ऑनलाइन आजकल ब्लॉगिंग होती है, आजकल Social Media काफ़ी अच्छा प्लेटफॉर्म बन गया है, या आपका जो पैशन है उसको फॉलो करो, अपने पैशन को कंटिन्यू करो, बाकी चीज़ें भूल जाओ, क्योंकि जो आपका पैशन है वही आपको आगे जाके जो है वो सफलता के राह के ऊपर पहुंचाएगा। अगर आपका पैशन Social Media में है, ब्लॉगिंग में है, आपका पैशन पढ़ाई में है, पढ़ाने में है, आपका पैशन टेक्निकल वर्क में है, उसकी तरफ ज़्यादा मेहनत करो, क्योंकि आपकी जो एबिलिटी है वही आपको जो है सक्सेस के ऊपर लेके जाती है। सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, करते रहिए, साथ साथ में कीजिए। तो शुरू में एक दो साल दे दीजिए, दो तीन जितने भी देना चाहते हैं, जितना आपको लगता है कि नहीं अभी तक मुझे फाइनेंशियली कोई ज़्यादा इशू नहीं आया है। लेकिन जब आपको पता लग जाता है कि नहीं अब बहुत हो गया, तो आपको अब जॉब की तरफ बढ़ जाना चाहिए। आपको सिर्फ घर में बैठकर ऐसा नहीं करना कि मैं तैयारी कर रहा हूँ और मुझे और कुछ भी नहीं करना। आप साथ साथ में अपनी जो एक फाइनेंशियल इकोनॉमिकल स्टेबिलिटी है, है ना, तो उसको भी तो देखना है, तो उसको साथ साथ में मेंटेन कीजिए। अगर आप ऐसा करेंगे, यानी तैयारी कर रहे हैं ठीक है, साथ में अगर आप अपनी जॉब भी कर रहे हैं, आप जॉब के साथ साथ एग्ज़ाम की तैयारी भी कर रहे हैं, तो वो बेस्ट है। उससे क्या होगा, आप परेशान नहीं होंगे। युवा इसलिए परेशान नहीं है कि नौकरी नहीं लग रही, युवा इसलिए परेशान है क्योंकि उसको सरकारी नौकरी नहीं लग रही, और सरकारी नौकरी सभी को नहीं लगेगी। हम परेशान होते हैं दूसरों की वजह से, खुद की वजह से नहीं होते। तो सोशल जो प्रेशर पड़ रहा है उसको हैंडल कीजिए, आराम से हैंडल कीजिए। तो सबसे पहले फाइनेंशियल स्टेबिलिटी आएगी, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी से आप शांत हो जाओगे, ये रियलिटी है। तो टाइम लगता है इन चीज़ों में, लेकिन हो जाती है। तो थोड़ा सा टाइम देके आराम से इन चीज़ों के ऊपर वर्क कीजिए, है ना। बाकी तैयारी कर रहे हैं, करते रहिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा इशू जो है वो होने वाले हैं आगे जाके भी। गवर्नमेंट जॉब हमेशा कम ही होगी, प्राइवेट सेक्टर में ही आपको ग्रोथ मिलेगी। आप बिजनेस कर सकते हैं खुद का, या खुद का काम कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इन कॉन्फ्लिक्ट से हटने के लिए, क्योंकि यूथ डिप्रेशन में है पूरा का पूरा, बहुत से बच्चे हमारे पास आते हैं, वो भी डिस जिससे बहुत सी मेडिसिन ऐसी ले रहे हैं जो डिप्रेशन से उनको हटा सके। उनके चेहरे बताते हैं कि फैमिली वालों का प्रेशर है, सोसाइटी का प्रेशर है, टीचर्स का प्रेशर है। एक ही चीज़ बोलते हैं, सरकारी नौकरी नहीं लगेगी, सरकारी नौकरी नहीं लगेगी। क्या हो गया नहीं लगी सरकारी नौकरी? तो जो प्राइवेट सेक्टर है उन्हीं की वजह से देश चल रहा है। आप बिजनेस कर सकते हो, है ना। तो अपने बच्चों को भी हमेशा प्रमोट कीजिए आगे, जो वो करना चाहते हैं उनको सही गाइड कीजिए कि आपकी क्या कैपेबिलिटी है, उसके अकॉर्डिंग आगे बढ़िए। अदरवाइज़ आगे जाके आपने देखा होगा किस तरह के स्टेप जो हैं छोटी उम्र में ही बच्चे उठा लेते हैं। तो इन चीज़ों को हटाइए, है ना, इन चीज़ों को हटाइए।
काम कीजिए और अपने पैशन को फॉलो कीजिए। ओके, चलिए, थैंक यू।